मध्य प्रदेश में विधानसभा के उपचुनाव की प्रक्रिया जारी है। तो इसी दौरान क्या हुआ, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, ये कांग्रेस पार्टी की तरफ से स्टार कैंपेनर थे। कैंपेनर मतलब अभियान करने वाला। स्टार कैंपेनर का क्या मतलब होता है? देखो, चुनाव में ये जो भी प्रत्याशी होते हैं ना, जो भी प्रत्याशी चुनाव में खड़े होते हैं, इन्हें व्यक्तिगत खर्चे का हिसाब देना पड़ता है कि भाई कितना खर्चा आपने किया। लेकिन ये जो स्टार कैंपेनर होते हैं, इनके खर्चे का हिसाब पार्टी को देना पड़ता है ना, यानी कि पार्टी की तरफ से इन्हें अतिरिक्त राशि मिलती है। भाई जैसे इन्हें हेलीकॉप्टर से दौरे करने पड़ते हैं, कई तरह के इधर उधर जाना पड़ता है, तो आपको चुनाव आयोग को बताना पड़ता है कि ये हमारे स्टार कैंपेनर है, तो इन्हें कुछ विशेष सुविधाएं प्राप्त होती हैं। तो हुआ क्या कि भाई ये जो चुनाव आयोग है हमारा, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसने ये जो मिस्टर कमलनाथ हैं इनके स्टार कैंपेनर पे प्रतिबंध लगा दिया है ना, कि भाई इनको कह दिया गया ईसीआई के द्वारा, कमलनाथ को कहा गया, कमलनाथ का जो स्टार कैंपेनर है ना, स्टार कैंपेनर का जो स्टेटस है उसे रद्द कर दिया गया। इसीलिए लिखा हुआ है स्टार स्टेटस, यानी कि इसी से संबंधित मुद्दा है हमारा सारा की सारा कि भाई जो स्टार कैंपेनर होते हैं उसका जो स्टेटस होता है, उसका जो कद होता है, तो उस स्टेटस को खत्म कर दिया किसने, ईसीआई ने। इसके बाद क्या हुआ, ये जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं मध्य प्रदेश के कमलनाथ, ये सुप्रीम कोर्ट में गए और सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने याचिका लगाई, किसके खिलाफ, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के खिलाफ, और इन्हें सुप्रीम कोर्ट से राहत मिल गई। सुप्रीम कोर्ट ने ईसीआई का जो ऑर्डर था ना, उस ऑर्डर पे सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया। स्टे का मतलब होता है रोक लगा देना, यानी कि एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई कमलनाथ के लिए ईसीआई ने जो किया है, यानी कि कमलनाथ के स्टार कैंपेनर होने के दर्जे को रद्द करके ईसीआई ने ठीक नहीं किया, ये गलत है। ऐसा किसने कहा, सुप्रीम कोर्ट में। तो इसी संबंध में है पूरा की पूरा एडिटोरियल, तो पढ़ते हैं और समझते हैं। ECI's power to ensure a clean campaign should not be unduly abridged, कि भाई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की जो पावर है to ensure, ensure to ensure यानी सुनिश्चित करना, सुनिश्चित करने की, क्या सुनिश्चित करने की, अ क्लीन कैंपेन। कैंपेन का मतलब होता है अभियान, कि भाई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को ये पावर प्राप्त है कि भारत में जो भी चुनाव होते हैं उन्हें, वे चुनाव जो है ना बिल्कुल साफ सुथरे तरीके से हो, जो भी चुनाव अभियान होते हैं वो साफ सुथरे तरीके से हो, ये सुनिश्चित करना ईसीआई का दायित्व है। तो ये जो ईसीआई की पावर है इसको कट नहीं किया जाना चाहिए। अनड्यूली का मतलब होता है अनावश्यक रूप से, एब्रिज का मतलब होता है कम करना, छोटा करना। तो ईसीआई की जो पावर है, क्या पावर है ईसीआई की, कि साफ सुथरे चुनाव अभियान सुनिश्चित हो सकें। ये जो पावर है ईसीआई को, इस पावर को जो है अनावश्यक रूप से कम नहीं किया जाना चाहिए। आगे देखते हैं, the Supreme Court's stay on the revocation. Revocation का मतलब होता है रद्द करना, कैंसिल करना। Of the status of former का मतलब होता है पूर्व Madhya Pradesh chief minister Kamal Nath as a star campaigner for the Congress party के लिए थे ये स्टार कैंपेनर।
ब्रिंग्स टू द फोर, देखो ब्रिंग्स टू द फोर का मतलब है कि किसी चीज़ को सामने ना लाना, किसी चीज़ को सतह पे लाना, किसी चीज़ को सामने लाना। Brings to the fore the power of the Election Commission of India and its role in ensuring a clean campaign. तो देखो editorial कहना चाहता है कि भाई हुआ क्या, ये पूरी की पूरी कहानी यही लिखी हुई है जो अभी आप को मैंने समझाई ना, यही कहानी लिखी हुई है यहाँ पे कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया। किस चीज़ पे स्टे लगा दिया? On the revocation of the status. Revocation का मतलब है रद्द करना। कि भाई क्या हुआ, ईसीआई ने मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री का जो स्टेटस था स्टार कैंपेनर का, उस स्टेटस को जो है रिवोक कर दिया, रद्द कर दिया। और ये कांग्रेस पार्टी के लिए थे स्टार कैंपेनर। तो इससे क्या बात हमारे सामने आती है, ब्रिंग्स, ब्रिंग का मतलब है लाना, टू द फोर का मतलब है सामने लेके आना। तो इससे हमारे सामने क्या बातें आती हैं, इससे हमारे सामने एक तो हमें पता चलता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, उसकी पावर का पता चलता है हमें कि भाई देखो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वो किसी की स्टार कैंपेनर को भी रद्द कर सकता है। तो दो चीज़ें हमारे सामने आती हैं, एक तो ईसीआई की पावर का हमें पता लगता है एंड इट्स रोल, और ईसीआई का रोल इन इंश्योरिंग, सुनिश्चित करने में अ क्लीन कैंपेन, एक साफ सुथरा चुनाव अभियान सुनिश्चित करने में जो रोल है उस रोल के बारे में भी हमें जो है जानकारी मिलती है। आगे देखते हैं कि भाई chief justice S A Bobde appeared convinced, कि भाई जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस है एस ए बोबडे, वे प्रतीत हुए। क्या कन्विंस, कन्विंस का मतलब है राजी होना, है ना, कि भाई एस ए बोबडे के सामने जब ये मामला आया, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने जब सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई और ये मामला जब उनके सामने गया चीफ जस्टिस के सामने, तो वे इस बात से कन्विंस हो गए, है ना, इस बात से वे राजी हो गए। किस बात से? दैट द ईसीआई, कि भाई ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है has no such power, ECI के पास इस तरह की कोई पावर नहीं है। एंड ऑर्डर्ड, कि भाई ईसीआई ने स्टार कैंपेनर होने का जो दर्जा था मिस्टर कमलनाथ का, उसे रद्द कर दिया था ना, तो ऐसे बोबडे ने ये पाया कि भाई ईसीआई के पास इस तरह की कोई पावर नहीं है कि वो जो इस तरह से रद्द कर दे। एंड ऑर्डर, और सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया, क्या ऑर्डर दिया? A stay on its order, और सुप्रीम कोर्ट ने ईसीआई का जो ऑर्डर था ना, उस ऑर्डर पर स्टे लगा दिया। Mister Nath earned the ECI's rebuke. Rebuke का मतलब होता है फटकार, कि भाई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की फटकार झेलनी पड़ी किसे? मिस्टर नाथ को, मिस्टर कमलनाथ को। अर्न का मतलब यहाँ पे उन्होंने प्राप्त की, तो क्या प्राप्त की मिस्टर नाथ ने? मिस्टर कमलनाथ ने ईसीआई की फटकार को सुना, ईसीआई की फटकार प्राप्त की। क्यों? आफ्टर, क्या करने के बाद? After a distasteful personal remark. देखो मिस्टर कमलनाथ ने क्या किया, एक अरुचिपूर्ण, डिस्टेस्ट का मतलब है गलत, पर्सनल रिमार्क इन्होंने क्या किया, अबाउट अ, अबाउट मतलब के बारे में, अ बीजेपी वुमेन कैंडिडेट, कि भाई क्या हुआ, ये जो मिस्टर कमलनाथ थे इन्होंने बीजेपी की एक महिला प्रत्याशी के बारे में कुछ व्यक्तिगत टिप्पणी की है ना, गलत व्यक्तिगत टिप्पणी की। वाइल, किस दौरान, वाइल का मतलब यहाँ पे दौरान, वाइल कैंपेनिंग, चुनाव प्रचार के दौरान, for a by election to the Madhya Pradesh assembly recently, अभी हाल ही में ये जो उपचुनाव चल रहे हैं ना मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश विधानसभा के चुनाव, मध्य प्रदेश विधानसभा के उपचुनाव में अभी हाल ही में मिस्टर कमलनाथ ने बीजेपी की एक महिला प्रत्याशी के बारे में कुछ गलत टिप्पणी की। तो इस बात को देखते हुए ईसीआई ने क्या किया, मिस्टर कमलनाथ का स्टार कैंपेनर होने का जो दर्जा था उसे रद्द कर दिया था, ना। ये था पूरा मामला। द कमीशंस ऑर्डर, कि भाई ये जो इलेक्शन कमीशन है उसने उसका आदेश क्या था, उसका आदेश डेटेड अक्टूबर थर्टी, तीस अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने आदेश दिया, said it was revoking. Election commission of India ने कहा कि भाई वही वह रद्द कर रहा है, ये पास्ट की बात हो रही है कि भाई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने कहा कि वह रद्द कर रहा था, क्या रद्द कर रहा था, his status, mister Kamal Nath का स्टेटस है ना, मतलब उनका दर्जा, as a leader of a political party star campaigner, कि भाई एक राजनीतिक पार्टी के स्टार कैंपेनर होने के दर्जे को रद्द करने का order election commission of India ने कमलनाथ के खिलाफ निकाला। Section 77 of the representation of the people act 1951, section 77 of the representation of the people act 1951। अब देखो ये जो कानून है हमारा, ये सेक्शन 77 है, ये क्या कहता है, विच रिलेट्स टू, जो कि संबंधित है, रिलेट के बाद में टू प्रीपोजिशन आता है, ध्यान रखना। सेक्शन 77 ये 1951 का जो कानून है ना हमारा, ये किस चीज़ से संबंधित है, अ कैंडिडेट्स इलेक्शन एक्सपेंडिचर, कि भाई कोई भी जो प्रत्याशी होता है, कैंडिडेट होता है, उसका जो चुनाव का खर्चा होता है, एक्सपेंडिचर का मतलब है खर्चा, इस किसी भी कैंडिडेट के होने वाले चुनावी खर्चे से संबंधित है section 77। Does leave it to the political party itself, तो ये जो 77 है ये पॉलिटिकल पार्टी पर इस बात को छोड़ देता है, लीव का मतलब है छोड़ देना, कि भाई 77 इस बात को पार्टी पे छोड़ देता है टू डिसाइड, कि पार्टी डिसाइड करे हु इट्स लीडर्स आर, कि भाई पार्टी बताए कि उसके नेता कौन है, and allows every party to submit a list of such star campaigners. और ये जो सेक्शन 77 है इसमें ये बताया गया है कि भाई पार्टी डिसाइड करेगी कि इसके लीडर्स कौन है। इसके अलावा सेक्शन 77 के तहत प्रत्येक पार्टी को यह भी कहा गया है कि प्रत्येक पार्टी सबमिट करे, जमा करे क्या, a list of such star campaigners, कि भाई एक लिस्ट पूरी की पूरी, a list of such star campaigners, कि भाई कौन कौन जो है आपके स्टार कैंपेनर हैं, कौन कौन आपके एक तरीके से स्टार प्रचारक हैं, उनकी लिस्ट भी प्रत्येक पार्टी ईसीआई को जमा करे। टू द इलेक्शन अथॉरिटीज, है ना, टू द इलेक्शन अथॉरिटीज मतलब इलेक्शन से जुड़े हुए जो अधिकारी हैं, यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में प्रत्येक पार्टी को ये बताना है कि भाई हमारे लीडर्स कौन-कौन हैं, हमारे स्टार कैंपेनर्स कौन-कौन हैं, है ना, इन सब के बारे में। तो सेक्टर सेवेंटी, सेक्शन 77 जो है वो इन्हीं बातों से संबंधित है। हाउएवर, हालांकि it should, it should be noted, इस बात को देखा जाना चाहिए, इस बात को नोट किया जाना चाहिए that the star campaigner status, कि भाई ये जो स्टार कैंपेनर का जो दर्जा है comes with a clear privilege. तो जब स्टार कैंपेनर का जो दर्जा अगर किसी को मिलता है ना, तो इसके साथ ही आपको विशेष सुविधाएं भी मिलती है। कम विथ का मतलब है कि भाई इसके साथ ही आपको ये भी मिलता है ना कि स्टार कैंपेनर का अगर दर्जा मिलता है ना, तो ये अकेला नहीं आता, इसके साथ में आती है विशेष सुविधाएं, है ना, प्रिविलेज।
द एक्सपेंडिचर इनकर्ड ऑन, ध्यान रखना इनकर के साथ में ऑन प्रीपोजिशन का प्रयोग करता है। एक्सपेंडिचर का मतलब हो गया खर्चा, इनकर्ड ऑन, इनकर्ड ऑन का मतलब है कि ये जो खर्चा, ये जो आपका एक्सपेंडिचर है, ये आपने किसके ऊपर खर्च किया। इनकर्ड ऑन का मतलब है व्यय किया, किसके ऊपर व्यय किया गया, ये खर्चा किसके ऊपर व्यय किया गया। तो देखो इसमें क्या-क्या प्रिविलेज मिलते हैं आपको स्टार कैंपेनर होने के। The expenditure incurred on the campaign done by those from the list of star campaigners, कि भाई जो खर्चा, जो व्यय किया जाता है, है ना, कि भाई जो चुनाव अभियान होता है, कैंपेन होता है, चुनाव अभियान के दौरान जो व्यय किया जाता है खर्चा, डन बाय दोज, उन लोगों के द्वारा जो कि स्टार कैंपेनर्स की सूची में है, है ना, वो खर्चा। तो द एक्सपेंडिचर इज, अब ये जो इज आया ना यहाँ पे, ये आया एक्सपेंडिचर के लिए, expenditure is not included in the expenditure of the candidate concern. तो वो जो खर्चा होता है वह खर्चा प्रत्याशी के व्यक्तिगत खर्चे में नहीं जोड़ा जाता। समझ गए ना बात। कुल मिला के अगर आप स्टार कैंपेनर हो तो आपको क्या होता है, पार्टी की तरफ से अतिरिक्त राशि मिलती है। भाई अगर आप कैंडिडेट हो तो आपका जो व्यक्तिगत खर्चा है उसका हिसाब तो आपको देना ही देना है, लेकिन अगर आप स्टार कैंपेनर हो तो पार्टी की तरफ से आपको अतिरिक्त राशि मिलती है। ये editorial कहना चाह रहा है। तो not included in the expenditure of the candidates concern. Concern का मतलब है संबंधित जो प्रत्याशी है, अगर वो स्टार कैंपेनर है तो उसके व्यक्तिगत खर्चे का हिसाब और उसके स्टार कैंपेनर का खर्चे का हिसाब जो है ना वो अलग-अलग होता है। इन इफेक्ट अगर हम वास्तव में अगर हम देखें ना, प्रभावी रूप से अगर हम देखें, an order of the ECI revoking, कि भाई ये जो ईसीआई ने मिस्टर कमलनाथ के खिलाफ जो ऑर्डर दिया रद्द करते हुए द स्टार status, कि उनके स्टार स्टेटस को रद्द करते हुए जो ऑर्डर ईसीआई ने दिया, तो वो जो ऑर्डर है ना इज, वो जो ऑर्डर है इज, ये ऑर्डर के लिए आया is, is actually a withdrawal. Withdrawal का मतलब है वापसी वापस लेना, of the right to campaign without incurring electoral expenditure on the candidates account. तो कुल मिला के मिस्टर कमलनाथ का जो स्टार स्टेटस का जो रद्द, दर्जा रद्द किया ना इन्होंने ईसीआई ने, तो उसका मतलब ये था कि भाई अब मिस्टर कमलनाथ जो है वे एक तरीके से अतिरिक्त एक्सपेंडिचर पार्टी से नहीं ले सकते। ये था इसका मतलब, अगर आप इसको अगर हम प्रैक्टिकल तरीके से समझे तो, कि भाई उनका जो दर्जा रद्द किया गया इट्स एक्चुअली अ विड्रॉल का मतलब है वापस ले लेना ऑफ द राइट. भाई अब तक क्या था, मिस्टर कमलनाथ को अधिकार था, राइट का मतलब है अधिकार, टू कैंपेन, कि मिस्टर कमलनाथ जो है अभियान कर सकते थे विदाउट इनकरिंग, बिना व्यय किए electoral expenditure on the candidates account, कि भाई अब तक ये जो खर्चा कर रहे थे ना, ये खर्चा इनके अकाउंट से काउंट नहीं हो रहा था, यानी कि स्टार कैंपेनर थे ये, तो ये जो खर्चा कर रहे थे अब तक इनके अकाउंट से काउंट नहीं हो रहा था, वो पार्टी की तरफ से काउंट हो रहा था। तो जब ईसीआई ने इनका स्टार कैंपेनर होने का दर्जा रद्द किया ना, तो उसका मतलब यही था, उसका मतलब ये था कि भाई अभी अतिरिक्त राशि न ले सके। आगे देखें, It stands to reason that the EC, अब देखो ध्यान देना, इसको समझना क्या कहना चाहता है। It stands to reason that, यह बात तर्कपूर्ण तरीके से कही जी, कही जा सकती है। स्टैंड्स का मतलब है खड़े, खड़ा कर सकते हो आप, आप ये कह सकते हो, इस बात को रख सकते हो आप इस बात को। इट स्टैंड्स टू रीजन, आप ये तर्क दे सकते हो that the ECI in exercise of, exercise of का मतलब होता है कि भाई आप जो गतिविधि करना चाहते हो ना उस गतिविधि को करना। In exercise of its general and plenary power of control, कि भाई जो ईसीआई है उसके पास कुछ सामान्य ताकतें हैं, इसके अलावा कुछ एब्सोल्यूट पावर्स हैं उसके पास, है ना। प्लेनरी का मतलब है एब्सोल्यूट, कंप्लीट। इसके अलावा कुछ कंट्रोल करने की एंड डायरेक्शन ओवर इलेक्शन, कि भाई जो चुनाव होते हैं, चुनाव की डायरेक्शन है, है ना, यानी कि चुनाव को कंट्रोल करने के लिए ईसीआई के पास कुछ सामान्य ताकत हैं और कुछ एब्सोल्यूट ताकत हैं, तो उन ताकत का प्रयोग करना, एक्सरसाइज ऑफ का मतलब उन ताकत का प्रयोग करने के लिए ought to have the power. तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ना कि भाई हम ये अच्छी तरह से जानते हैं, ये तर्क हम दे सकते हैं कि भाई जब एक तरीके से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वह अपनी सामान्य और पूरी ताकत का जब प्रयोग करती है ना चुनाव को एक तरीके से दिशा देने के लिए या चुनाव को कंट्रोल करने के लिए, तो ought to have the power, तो ईसीआई के पास में होना चाहिए। Ought to have the power का मतलब है कि भाई चुनाव कमीशन, ये जो हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसके पास ताकत होनी चाहिए टू रिवोक का मतलब है रद्द करना the status of a campaigner, कि भाई उसको ये हक होना चाहिए कि अगर उसको लगता है कि चुनाव गलत डायरेक्शन में जा रहा है, उसको लगता है कि भाई किसी अभियान करने वाले का, किसी कैंपेनर के स्टेटस को कैंसिल करना है, तो वो ऐसा कर सके, ऐसे ही उसके पास ताकत होनी चाहिए। देखो ऑट टू और शुड दोनों का मतलब एक ही होता है, ध्यान में रखना, ऑट टू और शुड का मतलब एक ही होता है, चाहिए। लेकिन हम ऑट टू का प्रयोग करते हैं जब हमें नैतिक जिम्मेदारी का एहसास कराना हो किसी की, जब बात नैतिक जिम्मेदारी से जुड़ी हो, नैतिक कर्तव्य से जुड़ी हो, तो शुड की जगह हम ऑट टू का प्रयोग करते हैं। If there is an apparent breach, if there is apparent का मतलब होता है बिल्कुल क्लियर कट, बिल्कुल स्पष्ट, ब्रीच का मतलब है उल्लंघन, ऑफ कैंपेन नॉर्म्स, कि भाई जो कैंपेन का मतलब हो गया अभियान, नॉर्म्स का मतलब हो गया प्रावधान, कि भाई चुनाव अभियान के जो प्रावधान होते हैं अगर उनका बिल्कुल क्लियर कट उल्लंघन देखने को मिलता है, और the model code of conduct या फिर जो चुनाव आचार संहिता होती है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का मतलब है कि भाई जो चुनाव आचार संहिता होती है अगर उसका क्लियर कट उल्लंघन देखने को मिलता है तो ईसीआई को ये पावर होनी चाहिए कि ईसीआई जो है स्टार कैंपेनर को अगर रद्द करना चाहती है तो उसको जो है रद्द कर सके। भाई अगर लगता है ना उसको ईसीआई को कि नहीं भाई यहाँ कहीं उल्लंघन हुआ है, अभियान के दौरान जो प्रावधान थे उन प्रावधानों का उल्लंघन किया गया है, तो ईसीआई को ये पावर होनी चाहिए ना, ये ईसीआई कर सकती है ऐसा। आफ्टर ऑल फाइनली अगर हम बात करें कि द स्टार स्टेटस इंश्योर्स, कि भाई अगर किसी कैंपेनर को स्टार स्टेटस मिला हुआ है तो स्टार स्टेटस जो है वो इस बात को सुनिश्चित करता है that some leaders can charter helicopters, है ना। अब यहाँ पे चार्टर हेलीकॉप्टर्स का मतलब है कि भाई स्टार स्टेटस इस बात को सुनिश्चित करता है कि कुछ जो नेता है, कुछ नेता यानी कि वे नेता जिनको स्टार स्टेटस मिल गया है वे हेलीकॉप्टर का प्रयोग कर सकते हैं। एंड ट्रेवल एक्सटेंसिवली, एक्सटेंसिवली का मतलब है मतलब बहुत ही ज़्यादा, और वे मतलब यात्रा कर सकते हैं बहुत ही ज़्यादा। To cover more territory, territory का मतलब है क्षेत्र, ताकि वे नेता जो कि स्टार कैंपेनर है ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्र को कवर कर सकें। एंड कॉन्स्टिट्यूंसीज, कॉन्स्टिट्यूंसीज का यहाँ पे मतलब है विधानसभा क्षेत्र, और ज़्यादा से ज़्यादा विधानसभा क्षेत्र को कवर कर सकें। विदाउट ब्रीचिंग, ब्रीच का मतलब होता है उल्लंघन करना, अभी थोड़ी देर पहले भी आया था ऊपर। Without breaching any individual candidates spending limit. अब देखो विदाउट ब्रीचिंग एनी इंडिविजुअल, देखो अगर आप चुनाव लड़ रहे हो, कोई भी व्यक्ति चुनाव लड़ रहा है, तो इंडिविजुअल यानी कि व्यक्तिगत प्रत्याशी जो है उसकी लिमिट होती है। स्पेंडिंग मतलब खर्चा करना, कि इंडिविजुअल कोई कैंडिडेट है उसकी खर्चा करने की एक लिमिट होती है। चुनाव आयोग, हमारा ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, इसने एक लिमिट निर्धारित कर रखी है प्रत्याशी के लिए कि भाई आप इतने पैसे से ज़्यादा पैसा खर्च नहीं कर सकते। लेकिन अगर आपको स्टार कैंपेनर का दर्जा मिला हुआ है तो आप एक्सटेंसिवली ट्रैवल कर सकते हो, हेलीकॉप्टर का प्रयोग कर सकते हो, है ना, दूर दराज तक पहुंच सकते हो, और बिना उल्लंघन के। किसका उल्लंघन के? कि ये जो इंडिविजुअल कैंडिडेट स्पेंडिंग लिमिट है ना, इसका उल्लंघन किए बिना आप ये सब कर सकते हो। आगे देखते हैं कि the ECI has cited, cited का मतलब होता है उदाहरण पेश करना, कि भाई जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है इसने इस बात का हवाला दिया है, the clause in the MCC, MCC that ये वो ये हमारा एमसीसी अभी देखा था ना हमने, ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है। ECI has cited the clause in the MCC that bar, bar का मतलब है रोकना, कैंडिडेट्स फ्रॉम, बार के साथ में फ्रॉम प्रीपोजिशन आता है, ध्यान रखना, बार फ्रॉम का मतलब है किसी को कुछ करने से रोकना। रिसोर्टिंग का मतलब है रिसोर्ट के साथ में टू प्रीपोजिशन आता है, रिसोर्टिंग टू का मतलब होता है सहारा लेना। Criticism of all aspects of the private life, अब देखो ईसीआई ने इस बात का उल्लेख किया है, इस बात का हवाला दिया है कि जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है उसमें इस तरह का उपबंध है, उसमें इस तरह का क्लोज है जो कि एक प्रत्याशी को रोकता है। किस बात से रोकता है? कि कोई प्रत्याशी सहारा नहीं ले सकता। किस चीज़ का सहारा नहीं ले सकता? कि कोई प्रत्याशी क्रिटिसिज्म नहीं कर सकता, आलोचना नहीं कर सकता of all aspects of private life, कि कोई प्रत्याशी किसी दूसरे व्यक्ति के निजी जीवन के समस्त पहलुओं की आलोचना नहीं कर सकता। एस्पेक्ट का मतलब है पहलू, not connected with the public activities, कि ठीक है आप जो है चुनाव में खड़े हुए हो, आप किसी प्रत्याशी के खिलाफ कुछ बातें कहते हो जो कि उसके व्यक्तिगत जीवन से जुड़ी हुई है, तो आप सारी व्यक्तिगत जीवन से जुड़ी हुई बातों की आलोचना नहीं कर सकते, सिर्फ आप उन बातों की आलोचना कर सकते हो जो कि पब्लिक एक्टिविटीज से ताल्लुकात रखती है, not connected with the public activities, कि आप उन प्राइवेट, आप प्राइवेट लाइफ की आलोचना जो है कर सकते हो, लेकिन इस तरह से नहीं कर सकते आप कि कोई व्यक्ति की प्राइवेट जीवन है और उसका पब्लिक एक्टिविटी से कुछ लेना देना नहीं है, फिर भी आप उसकी आलोचना करो। ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट कहता है ईसीआई का कि भाई आप किसी व्यक्ति के प्राइवेट जीवन के जो है सारी बातों की आलोचना नहीं कर सकते, आप उन्हीं बातों की आलोचना कर सकते हो जो कि सार्वजनिक जीवन से जुड़ी हुई है।
आगे देखते हैं, of other leaders and party workers, है ना, कि भाई अगर आप जो है अन्य नेताओं की या फिर अन्य पार्टी वर्कर्स की आलोचना करते हो तो आप सिर्फ उन बातों की आलोचना कर सकते हो जो कि जनता से जुड़ी हुई है या सार्वजनिक जीवन से जुड़ी हुई है। इवन दो, यद्यपि, हालांकि, the model code is not statutory, हालांकि ये जो चुनाव, ये जो हमारा ईसीआई है, इसके द्वारा जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट बनाया गया है ना, ये कोई कानूनन नहीं है, यानी कि ये कोई कानूनन नहीं है, ये इन्होंने अपने हिसाब से डिसाइड कर रखा है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट बनाया ना, ये स्टेचुटरी नहीं है। स्टेचुटरी का मतलब होता है something that is controlled by law, जिसे कानून के द्वारा कंट्रोल किया जाता है ना, तो ये कानून के दायरे में नहीं आता। ये मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है ना, ईसीआई ने अपने हिसाब से डिसाइड कर रखा है। It has been generally recognised that the, तो ये जो मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है इसको सामान्यतया पहचाना गया है किस रूप में, that the election watch dog, election watch dog, watch dog का मतलब होता है प्रहरी, पहरेदार। यहाँ पे इलेक्शन वॉच डॉग का मतलब है ईसीआई, कि भाई जो हमारी ईसीआई है should have some means of enforcing its norm, कि भाई ईसीआई के पास में होना चाहिए, शुड हैव क्या, सम मीन्स, कुछ माध्यम होने चाहिए ऑफ इन्फोर्सिंग इट्स नॉर्म्स, कि भाई जो नॉर्म्स हैं ईसीआई के, जो प्रावधान है उनको लागू करने के कुछ माध्यम ईसीआई के पास होने चाहिए, है ना, कि भाई ईसीआई ने जो प्रावधान बना रखे हैं ना, उन प्रावधानों को आप किस तरह से लागू करना चाहते हो, तो उन प्रावधानों को लागू करने के लिए एमसीसी बना रखा है, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट बना रखा है ना। ये कोई एक तरीके से इसको कानूनी दर्जा प्राप्त नहीं है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को। आगे देखते हैं कि इन पास्ट ऑर्डर्स, कि भाई जो मतलब पिछले, मतलब बीते पिछले समय की अगर हम बात करें तो ईसीआई के द्वारा जो ऑर्डर पारित किए गए हैं, द ईसीआई हैज साइटेड, उन ऑर्डर्स में ईसीआई ने इस बात का हवाला दिया है। क्या हवाला दिया है? The supreme court's observation, supreme court ने ऑब्जर्व किया, सुप्रीम कोर्ट ने देखा, क्या देखा सुप्रीम कोर्ट ने, that when laws were absent, कि जब कानून का अभाव हो, when laws were absent the ECI can invoke its residuary power to meet an infinite variety of situations that can not be foreseen by law makers. अब देखो एडिटोरियल क्या कहना चाह रहा है कि पिछले दौरान जब जो है ऑर्डर दिए गए, the ECI in past orders, the ECI has cited the Supreme Court's observation, कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को देखा कि जब कानूनों का अभाव है, देखो क्या है कि भाई चुनाव जब होते हैं तो चुनाव के दौरान कई नई नई बातें निकल के आती है सामने, हो सकता है उनसे संबंधित कानून ही हमने नहीं बना रखे हों। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था कि भाई हो सकता है कुछ ऐसी बात सामने आए चुनाव प्रक्रिया के दौरान जिससे संबंधित कानून नहीं है, तो उस दौरान ईसीआई जो है वो क्या कर सकता है, इन्वॉक, इन्वॉक का मतलब है यहाँ पे सहारा लेना, ईसीआई सहारा ले सकता है रेसिड्यूरी पावर, रेसिड्यूरी का मतलब है शेष पावर, बची हुई पावर, कि जो ईसीआई के पास जो पावर है ना उस पावर का ईसीआई प्रयोग कर सकता है टू मीट, प्राप्त करने के लिए, मीट का मतलब है मिलना, प्राप्त करना, एंड इनफाइनाइट का मतलब है अनंत, इनफाइनाइट वेराइटी ऑफ सिचुएशंस, कि भाई कई तरह की सिचुएशंस हो सकती हैं और उन सिचुएशंस में ये जो ईसीआई है अपनी पावर का प्रयोग कर सकता है। That can not be foreseen. Foreseen का मतलब होता है पहले से देख लेना। लॉ मेकर्स, अब यहाँ पे लॉ मार्कर लिखा हुआ है, लॉ मार्कर नहीं है, शायद लॉ मेकर है, लॉ मेकर। लॉ मेकर का मतलब कानून का निर्माण करने वाले। भाई हो सकता है चुनाव प्रक्रिया के दौरान ऐसी, ऐसे मामले आ जाएं, ऐसी सिचुएशंस क्रिएट हो जाएं जो कि कानून बनाने वालों के ध्यान में नहीं थी, है ना। तो उस समय ईसीआई को यह अधिकार है कि ईसीआई अपने हिसाब से लॉ डिसाइड करे। इट इज इंडीड डिबेटेबल, यह वास्तव में विवादास्पद बात है क्या, whether the ECI has been exercising its powers in an even handed way. Even handed का मतलब होता है समान रूप से। इट इज इंडीड डिबेटेबल, यह वास्तव में जो है बहसपूर्ण है बात, वेदर कि क्या the ECI has been exercising its power, कि भाई जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वह अपनी पावर का प्रयोग कर रहा है, मतलब समान रूप से, है ना। इन इवन हैंडेड का मतलब होता है निष्पक्ष रूप से, वे इन रिसेंट ईयर्स, कि भाई क्या ईसीआई ने अभी हाल ही के वर्षों में अपनी पावर का प्रयोग निष्पक्ष रूप से किया है, ये बात विवादास्पद है, इस बात पे विवाद किया जा सकता है ना। हाउएवर, हालांकि इट इज इक्वली इंपॉर्टेंट, यह बात भी समान रूप से इंपॉर्टेंट है दैट द ईसीआई's पावर, कि भाई जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसकी जो पावर है, क्या पावर है ईसीआई की पावर, टू इन्फोर्स, इन्फोर्स का मतलब है लागू करना, पोल नॉर्म्स, पोल का मतलब हो गया चुनाव, नॉर्म्स का मतलब हो गया प्रावधान, कि भाई चुनाव से संबंधित जो प्रावधान है उन प्रावधानों को लागू करने की जो पावर ईसीआई के पास है। इसके अलावा जो पावर ईसीआई के पास है किस बात के लिए, क्लीन कैंपेन, कि भाई जो अभियान होते हैं, चुनावी अभियान होते हैं वो बिल्कुल साफ सुथरे हों, है ना, ये सुनिश्चित करने की पावर भी किसके पास है, ईसीआई की। तो उस पावर को, ठीक है ना, ये इस जो है ना, ये इज आया पावर के लिए कि वह जो पावर है ईसीआई की नॉट अनड्यूली अब्रिज्ड, उस पावर को बिना किसी कारण के कम नहीं किया जाना चाहिए। ये एडिटोरियल कहना चाह रहा है, इज नॉट अनड्यूली अब्रिज्ड, कहीं ऐसा ना हो कि ईसीआई की पावर को बिना किसी कारण के कम किया जाए, ये एडिटोरियल कहना चाहता है ना।